नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, अभी तक जहां कृषि वालों किसान जो हैं दोस्तों वो पूरी तरह से आंदोलन कर रहे हैं, ऐसे में तमाम नेता अपनी अपनी बयानबाजी दे रहे थे और कह रहे थे कि देश की गवर्नमेंट ने जो कानून लाया है किसानों के प्रति वो बहुत ज़्यादा बुरा है। और ऐसे में दोस्तों किसान आंदोलन को देखते हुए कांग्रेस ने मौके पर चौका मारने की कोशिश की है। जी हाँ, आपको बता दें कि कांग्रेस का कहना है कि अब हमारी जैसे ही सरकार बनती है तो हम ये जो गवर्नमेंट ने नया कृषि कानून लेकर के आया है हम इसको वापस कर देंगे। जानेंगे पूरी खबर है क्या, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, ध्यान से सुनना। बता दें कि कांग्रेस ने तीन नए कृषि कानूनों के विरोध में दिल्ली कूच करने की कोशिश कर रहे किसानों का समर्थन करते हुए शुक्रवार को कहा है कि केंद्र में जिस दिन उसकी सरकार बनेगी उसी दिन इस काले कानून को निरस्त कर दिया जाएगा। जी हां, ध्यान से सुनना, कांग्रेस ने इस कानून को क्या नाम दिया है, काला कानून। पार्टी के प्रमुख प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने यह भी कहा है कि उनकी पार्टी किसानों की मांगों को पूरा कराने के लिए उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी है। उधर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा है कि एक देश एक चुनाव की बात करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किसानों के संदर्भ में एक देश एक व्यवहार पर अमल करना चाहिए। प्रियंका ने ट्वीट किया, किसानों की आवाज़ दबाने के लिए पानी बरसाया जा रहा है, सड़कें खोद कर रोका जा रहा है, लेकिन सरकार उनको ये दिखाने और बताने के लिए तैयार नहीं है कि एमएसपी का कानूनी हक होने की बात कहां लिखी है। एक देश एक चुनाव की चिंता करने वाले प्रधानमंत्री को आज हमारे देश के किसान की चिंता क्यों नहीं है। प्रदर्शनकारियों ने किसानों से मुलाकात के लिए पानीपत पहुंचे वरिष्ठ कांग्रेस नेता सुरजेवाला ने संवाददाताओं से कहा है कि यह राजनीतिक लड़ाई नहीं है, यह रोजी रोटी और खेती के लिए लड़ाई है। कांग्रेस और सभी विपक्षी दल किसानों के साथ खड़े हैं, इसके लिए हमें जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी वो हम देंगे। मतलब साफ है कि कांग्रेस ने मौका देखते ही चौका लगा दिया है। अब देखना होगा कि किसान कांग्रेस की बात में आते हैं या फिर वो अपनी जीत पर अड़े रहते हैं और साथ ही किसान इस पर क्या फैसला लेते हैं, ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। ये सब कुछ जानने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहना। इसके लिए आपको वीडियो को लाइक करके शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।